दिल्ली के सीएम लंबे वक्त से अपनी एक योजना को शुरू करने की कोशिश में लगे हुए हैं, लेकिन बार बार उनकी ये कोशिश नाकाम साबित हो रही है। जहां पहले उपराज्यपाल उनकी इस योजना में बाधा डाल रहे थे, तो High Court से भी उन्हें निराशा ही हाथ लगी है। आखिर क्या है मामला जिस पर लगा है दिल्ली के सीएम को झटका, देखते हैं ये रिपोर्ट।
दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के बीच अनबन किसी से छिपी नहीं है और इसी का हवाला देते हुए दिल्ली के CM Arvind Kejriwal अक्सर ही किसी न किसी वजह से केंद्र सरकार को घेरते ही रहते हैं और अपनी योजनाओं के शुरू न होने का जिम्मेदार केंद्र सरकार को बताते हैं। और ऐसी ही एक योजना को जब मंजूरी नहीं मिली तो उन्होंने High Court का दरवाजा खटखटाया, इस उम्मीद के साथ कि शायद High Court से उनकी योजना को मंजूरी मिल जाएगी। लेकिन अफसोस कि Kejriwal को High Court से भी झटका ही लगा और उनकी ये योजना फिर फाइलों में ही सिमट कर रह गई और वो योजना है घर-घर राशन योजना। दरअसल दिल्ली सरकार की डोर स्टेप राशन डिलीवरी योजना पर High Court ने रोक लगा दी है। High Court ने Aam Aadmi Party के नेतृत्व वाली सरकार की घर-घर राशन वितरण योजना को ये कहते हुए रद्द कर दिया कि इस योजना के लिए केंद्र के अनाज का उपयोग नहीं किया जा सकता है। बता दें कि इस योजना को लेकर केंद्र और दिल्ली सरकार के बीच लंबे समय से खींचतान जारी थी, जबकि पिछले साल अक्टूबर में Delhi High Court ने दिल्ली में राशन की डोर स्टेप डिलीवरी योजना लागू करने की सशर्त इजाजत दी थी। High Court ने कहा था कि उचित दर पर दुकानों में राशन की कमी नहीं होनी चाहिए। इतना ही नहीं, High Court ने दिल्ली सरकार को निर्देश दिया था कि वो सभी उचित मूल्य की दुकानों को उन कार्ड धारकों की जानकारी दे जिन्होंने घर पर ही राशन प्राप्त करने का विकल्प चुना है। लेकिन केंद्र की तरफ से अब इस पूरे मामले में जवाब दाखिल किया गया। वहीं राशन की डोर स्टेप डिलीवरी योजना को लेकर Kejriwal सरकार और उपराज्यपाल के बीच काफी समय तक टकराव चला था। जहां Kejriwal सरकार राशन की डोर स्टेप डिलीवरी योजना लागू करने पर अड़ी थी, तो वहीं एलजी और केंद्र सरकार इसके खिलाफ थे। DB live ki report.